Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C.S. Payal Kohli और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हमारे last section के बारे में that is retention of electronic records और यह किसका last section है? यह Information Technology Act का last section है It's not like कि last section ही है बहुत सारे section है इस particular act में लेकिन जो 4 section हमने उठाये थे जो main 4 section थे उसका last, मतलब 4th point ही है इससे पहले मैंने 3 अलग-अलग points कवर किया है in different different videos तो आप पहले please वो videos देखके आएगा और उसके बाद आप यह video देखिएगा तो आपको ज़्यादर concept clarity होगी See, यहाँ पर यह किसकी बारे में बात कर रहा है? यह retention के बारे में बात कर रहा है कि कोई भी document retain करके रखना है उसका मतलब होता था कि आप उसे physical way में retain कर रहे है आप उसे as it is copy के form में अपने पास रख रहे हैं लेकिन आजकल जब government बोलती है retention करना है उसका मतलब होता है आप उसे electronic format पर भी कर सकते हैं retain मतलब ऐसा मानिये आपको school से बुला गया कि यह information आपको retain करके रखनी है एक तरीका होगा कि आप उस paper को अपने पास संभाल के रख लो लेकिन आपको डर था यह paper क्या हो सकता है चोरी हो सकता है फट सकता है गुम सकता है पानी में भीग सकता है तो आपने क्या सोचा इसको मैं electronic format पर संभाल के रखूँगा मतलब इस paper पर जो भी लिखा हुआ है वो मैं word file में लिख लूँगा और वो word file को हमेशा save करके रखूँगा तो यहाँ पे आप switch कर रहे हो physical से electronic mode पे और यहाँ आप क्या कर रहे हो कोई भी information retain कर रहे हो अपने पास संभाल के रख रहे हो तो बिल्कुल कुछ ऐसा ही permission दिया इस particular act ने लोगों को कि आप पहले जो documents को physical way में संभाल के रखते थे आज की date में अगर आप चाहो तो उन्हें electronic format में भी संभाल के रख सकते हो आपको government की तरफ से पूरी इजाज़त है जैसे मैंने कुछ examples लिया है यहाँ पर हम बात करें companies act की 2013, income tax act की या फिर हम बात करें से भी की कोई guidelines की तो यह सब क्या बोलते हैं यह सब focus करते हैं कि जितने भी documents आपको save करके रखने आप उसे electronic format में ही save करके रखे like companies act में, companies act में बहुत सारे documents save करके रखने पड़ते हैं first time मैं बोलू, forms, different forms, minutes of the meeting, resolutions taken यह सारे क्या होती हैं, बहुत important information होती हैं, जो सालों सालों तक इस्तिमाल की जाती है, ऐसा नहीं कि एक बर खदम हो गई तो इसे जाने दीजे नहीं, आप उसे संभाल के रखते हैं सालों तक, तो government ने बोला पहले आप उसे physically संभालते थे, आपके office में specially एक department बनाना पड़ता था जिसमें आप सिर्फ files रखते थे, कितना cumbersome task हो जाता था Let's do this way, go over with this particular thing और यह सारी files को हटा दीजे इसे e-format में लिए आई है, तो आज आप information अपनी form से related, अपने minutes से related या फिर अपने resolution से related, सारी ही information अपने electronic medium में रख सकते हो इतनी permission आपको मिल गई है government की वज़े से और particular act की वज़े से क्या इस particular act में थोड़े से changes करें और इस particular act में जो चीज हमने recognize की थी उसको हमने implement कर दिया, तो आज की rate में Companies Act आपको permission देता है कि जतने भी documents आपको save करके रखने, आप यह format में save कर लीजिए no need आप उसको physical format में ही save करो अब बात करते हैं हम income tax act के बारे में, income tax act भी same चीज बोल रहा है यह बोल रहा है, जो पहले returns, जो पहले acknowledgements या फिर कोई different forms आप अपने पास physical format में रखते थे, आज उसे आप electronic format में convert कर सकते हो आज आप उसे electronic format में भी अपने पास रख सकते हो, store कर सकते हो, save कर सकते हो and likewise SEBI, first of all SEBI होता क्या है, SEBI होता है Security and Exchange Board of India this is basically, बहुत सारे हमारे हाँ पे stock exchanges होते हैं, जहां पे shares की transaction होते हैं कोई share लेता है, कोई बेचता है, कोई खरीद रहा है, कोई बेच रहा है, यह सारे चीज़े चलती है अब सारे stock exchanges को manage करने के लिए एक authority का तो होना बन्दा था, तो SEBI वही authority है जो सारे exchange boards को क्या करती है, manage करने का काम करती है यह उनके लिए rules बनाती है, यह उनके लिए regulations बनाती है, यह ध्यान रखती है कोई fraud तो नहीं हो रहा है, customers के बारे में सोचती है, investors के बारे में सोचती है और यह ensure करती है, सारी ही processes transparent manner में काम करे So basically, SEBI क्या कर रहा है, securities, जो भी stock exchanges होते हैं, उनको regulate करने का काम करता है तो इसने भी कुछ obligations लगाई हुई है, उन सारी companies पर जो stock exchange पर अपने shares transfer कर रही है यह उन्हें बोलता है कि यह data maintain कीजे, वो data maintain कीजे, यह रखिए अपने पास, यह information रखिए तो यह सारी information वो permission देता है कि आप electronic format में भी रख सकते हो no need आपको क्या करना है, physical format में ही वो सारी information रखने है, यह कोई जबरदस्ती नहीं है तो in short बोला जाए, government में इतना आ गया है कि जितनी भी नई acts आ रही है उसमें जब भी हम बात करते हैं, किसी भी document को retain करने की, किसी भी document को save करके रखने की तो वो सारी saving आप electronic medium में कर सकते हो, आपको physical format में paper accumulate करने की कोई आवशकता नहीं है तो यह था motor हमारा किसका information technology का, और यह हमें paperless कैसे बनाता है, देखिए पहले हम retain करे थे उस information को, document की form में, paper की form में, तो paper waste हो रहे थे आज हम उसे electronic format में लेके आ रहे, तो paper की requirement ही नहीं है, जब paper की requirement ही नहीं होगे, तो society क्या बनेगी, paperless society बनेगी तो ऐसे हमेरे, क्या environment को influence करती है, कि वो उसे paperless बनाती है That's it for this video, in our upcoming video, we'll be talking about the online transactions that are happening nowadays So stay tuned for that, and I hope आपको सारी चीज़े समझ में आयोंगे, सारे points समझ में आयोंगे और ये topic बहुत interesting लगा होगा आपको अगर कोई भी परिशानी हो, कोई भी query हो, तो आप comment section में हमें लिखके बता सकते हैं हम उसे जल्दी से जल्दी reply करने का कोशिश करेंगे With that, अगर magnet brains, अगर आपको basically इस particular chapter की notes चाहिए तो आप magnetbrains.com पे जाके notes ले सकते हैं उसका link description box में लिखा हुआ है Thank you so much